मान लीजिए आपके पास एक सूटकेस है और उसमें चार डिजिट वाला लॉक है और स्थिति यह है कि चारों डिजिट अलग-अलग नंबर सेट करके आपने उसमें लॉक किया हुआ है और किसी कारणवश आप यह भूल जाते हैं कि आपने उसमें क्या पासवर्ड सेट किया हुआ था, लेकिन किसी तरीके से आपको यह याद आ जाता है कि आपने पहले डिजिट पर सेवन अर्थात सात नंबर को फिक्स किया था। तो अब शेष तीन स्थानों पर आपको अलग-अलग नंबरों को रख करके ट्राई करना पड़ेगा और आप बिना विलंब किए उसकी एक सूची बनाएंगे और फिर उन चीज़ों को अटेम्प्ट करते जाएंगे। लेकिन ये सूची बनाने में आपको काफ़ी ज़्यादा समय लगेगा। तो यदि मैं आपको पूछूं कि इन शेष तीन डिजिट से कितने पैटर्न बनाए जा सकते हैं, जबकि हर एक डिजिट पर शून्य से लेकर के नौ अंक अर्थात दस अंक आ सकते हैं, तो आप बिना विलंब किए उसकी एक सूची बनाएंगे और फिर अंत में गिनकर बताएंगे कि इतनी संख्याएं होंगी। इन सबसे बचने के लिए हमारे पास गणित में और कुछ नए सिद्धांत हैं जिसकी सहायता से बिना अनुक्रम को जाने हम उसकी संख्या तक पहुंच सकते हैं। तो इस अध्याय में हम इस प्रकार के सिद्धांतों का अध्ययन करेंगे जिसे क्रमचय और संचय के नाम से जाना जाता है। आइए पहले हम देखते हैं इससे संबंधित कुछ मूलभूत अवधारणाएं और फिर अवधारणाओं के बाद उससे संबंधित प्रश्नों को हल करेंगे।
क्रमचय की परिभाषा। दी हुई वस्तुओं के एक समूह में से एक बार में कुछ अथवा सभी वस्तुओं को लेकर जितने भिन्न-भिन्न विन्यास या अरेंजमेंट्स बनाए जा सकते हैं, उनमें से प्रत्येक विन्यास को क्रमचय या परमुटेशन कहते हैं। माना कि हमारे पास तीन वस्तुएं ए, बी तथा सी है। यदि इनमें से एक बार में दो वस्तुओं को लेना संभव हो तो संभव भिन्न-भिन्न विन्यास होंगे A B, B A, B C, C B, A C और सी ए। इनकी संख्या छह है। इनमें से प्रत्येक क्रमचय कहलाता है। पुनः यदि वस्तुओं ए, बी, सी में से सभी को एक साथ लेकर विन्यास बनाते हैं तो वे हमें कुछ इस प्रकार मिलेंगे: A B C, A C B, B C A, B A C, C A B, C B A. इन क्रमचयों की संख्या छह है। इसी प्रकार यदि हमारे पास चार वस्तुओं ए बी सी डी का एक दिया हुआ समूह है तो इनमें से दो वस्तुओं को एक बार में लेने से क्रमचय बनेंगे A B, B A, A C, C A, A D, D A, B C, C B, B D, D B, C D और डी सी।
इन क्रमचयों की संख्या 12 है। इसी प्रकार ए, बी, सी और डी में से तीन वस्तुओं को एक बार में लेने से कुल 24 क्रमचय बनेंगे, जो इस प्रकार है। या फिर हम यह कह सकते हैं कि यदि ए, बी, सी, डी में से सभी वस्तुओं को एक साथ लेकर विन्यास बनाने हो तो 24 विन्यास बनेंगे, जो इस प्रकार है।
गणना के आधारभूत सिद्धांत। तो गणना के सिद्धांत को समझने के लिए हम एक उदाहरण लेते हैं। माना मोहन नाम का एक व्यक्ति है और उसके पास तीन पैंट है, P1, P2 और P3, और उसके पास दो शर्ट है, माना कि वह S1 और S2 है। कितने प्रकार से वह पैंट और शर्ट्स को पहन सकता है? तो यदि वह पहले वाले पैंट को पहनता है तो ये P1, और उसमें यदि S1 का सिलेक्शन करता है तो P1 S1 एक स्थिति आ गई। दूसरी स्थिति, जब पैंट P1 है और शर्ट दूसरा जो है अर्थात S2 को सेलेक्ट कर रहा है तो P1 S2 यह दूसरी स्थिति आ गई। इसके बाद जब वो P2 को सेलेक्ट करेगा, पैंट P2 को, और उसके साथ में शर्ट S1 को, तो P2 S1। इसके बाद अगली स्थिति P2 S2 होगा। इसी प्रकार जब वो पैंट तीसरे को सेलेक्ट करेगा अर्थात P3, P3 S1 एक स्थिति आएगी और अंतिम स्थिति आएगी P3 S2। तो इस प्रकार कुल संभव विन्यास जो है कुल छह आ रहे हैं, अर्थात दो और तीन का गुणा करेंगे तो यहाँ पर छह स्थितियां बन रही है। यही गणना का आधारभूत सिद्धांत है जिसे हम आगे देखेंगे।
गणना के नियम, तो मूलतः हम दो नियमों को देखेंगे, जिसमें पहला नियम है गणना के गुणन का नियम, law of multiplication of counting. यदि किसी कार्य को करने की m भिन्न भिन्न विधियां हैं और जब यह कार्य उनमें से किसी एक विधि के द्वारा किया जा चुका हो, तब यदि किसी दूसरे कार्य को करने की n विधियां हो तो दोनों कार्यों को साथ-साथ करने की कुल m गुना n विधियां होंगी। चलिए इसे समझने का प्रयास करते हैं। जब पहला कार्य किसी एक विधि से कर लिया गया है तो दूसरा कार्य n विधियों से किया जा सकता है। इस प्रकार यदि पहले कार्य को करने के लिए केवल एक ही विधि का प्रयोग किया गया हो तो दोनों कार्य साथ-साथ n विधियों से किए जा सकते हैं। परंतु पहला कार्य m विधियों से हो सकता है तथा इनमें से प्रत्येक विधि से पहला कार्य किए जाने पर दूसरा कार्य n विधियों से हो सकता है। अतः दोनों कार्य एक साथ m गुना n विधियों द्वारा किए जा सकते हैं।
यह सिद्धांत दो से अधिक कार्यों के लिए भी प्रयुक्त किया जा सकता है। यदि पहला कार्य m प्रकार से किया जा सकता है तथा दूसरा n प्रकार से किया जा सकता है, जबकि पहला कार्य m प्रकारों में से किसी एक प्रकार से किया जा चुका है, तब यदि तीसरा कार्य p प्रकार से किया जा सकता है, जबकि पहले दोनों कार्य उनको करने के भिन्न-भिन्न प्रकारों में से किसी एक प्रकार से ही किए गए हैं, तो तीनों कार्य साथ-साथ m गुना n गुना p प्रकारों से किए जा सकते हैं। दूसरा नियम है गणना के योग का नियम, law of addition of counting. यदि दो घटनाएँ स्वतंत्र रूप से m एवं n प्रकार से घटित होती है, तब दोनों घटनाएँ m धन n प्रकार से घटित हो सकती है। यही घटना के योग का नियम है। श्री महावीराचार्य का जीवन परिचय एवं योगदान। महावीराचार्य का जन्म 850 ईस्वी संवत में हुआ। महावीराचार्य ने गणित सार, ज्योतिष पटल एवं षट त्रिशंका आदि मौलिक एवं अभूतपूर्व ग्रंथ लिखे। अपने इन ग्रंथों के कारण महावीराचार्य ने भारतीय गणित के क्षेत्र में बड़ा महत्वपूर्ण स्थान प्राप्त किया है। महावीराचार्य ने युगपद समीकरण को हल करने के नियम भी प्रतिपादित किए हैं तथा वर्ग समीकरण को व्यवहारिक प्रश्नों द्वारा समझाया है। उन्होंने इन प्रश्नों को दो भागों में विभक्त किया है। प्रथम वे प्रश्न जिसमें अज्ञात राशि के वर्गमूल का उल्लेख है तथा द्वितीय वे प्रश्न जिनमें अज्ञात राशि के वर्ग का निर्देश रहता है। उन्होंने अंकगणित संबंधी जोड़, घटाना, गुणा, भाग, वर्ग, वर्गमूल और घनमूल इन सब परिक्रमों का भी उल्लेख किया है। महावीराचार्य ने अपने ग्रंथ गणित सार संग्रह में बीजगणित से संबंधित अनेक सिद्धांतों का भी प्रतिपादन किया है। उन्होंने इसमें मूलधन, ब्याज, मिश्रधन और समय ज्ञात करने एवं भिन्न संबंधी शेष मूल भाग, शेष संबंधी अनेक ऐसे नियमों का वर्णन किया है जो प्राचीन काल तथा आधुनिक गणित में बहुत महत्वपूर्ण हैं। उन्होंने गणित सार संग्रह में न वस्तुओं में से आर वस्तुओं को लेकर एक साथ बने संचय ज्ञात करने के लिए भी सूत्रों का प्रतिपादन किया है। तो इस अध्याय में जो हम सूत्र पढ़ने वाले हैं, ये महावीराचार्य की ही देन है। इस सूत्र को देने वाले श्री महावीराचार्य प्रथम भारतीय गणितज्ञ ही नहीं, अपितु विश्व के प्रथम गणितज्ञ थे। यह सूत्र यूरोप में महावीराचार्य के लगभग 800 साल बाद, अर्थात सत्रहवीं शताब्दी में खोजा गया था।
गणना के नियम को देखने के बाद हम उससे संबंधित प्रश्न देखते हैं। जिसमें पहला प्रश्न है कि एक कक्षा में 20 विद्यार्थी हैं, कितने प्रकार से एक मॉनिटर को चुना जा सकता है? तो पहली बात यह कि 20 विद्यार्थी हैं, उसमें से किसी एक को चुनना है। तो इसमें 20 तरीके हो सकते हैं। तो इसे हम लिखेंगे कि 20 विद्यार्थियों में से कोई भी एक विद्यार्थी मॉनिटर के रूप में चुना जा सकता है। अतः एक मॉनिटर चुनने के तरीके बराबर 20। अगला प्रश्न है, एक सिक्का तीन बार उछाला जाता है और परिणाम अंकित कर लिए जाते हैं, परिणामों की संभव संख्या क्या है, यह ज्ञात करना है। तो सिक्के को, पहले सिक्के को यदि हम उछालें तो या तो हेड मिलेगा या तो टेल मिलेगा। यहाँ पर इसकी दो स्थिति आ रही है या फिर दो संभावित स्थिति हमें मिल रही है। इसी प्रकार दूसरे और तीसरे सिक्के को भी उछालने पर हमें हेड और टेल, हेड और टेल मिल सकता है। तो अब हम इसे लिखेंगे कि तीनों सिक्कों को अलग-अलग उछालने पर संभावित परिणामों की संख्या बराबर दो गुना दो गुना दो बराबर आठ। अगला प्रश्न है, शून्य से नौ तक के अंकों का प्रयोग करके कितने पाँच अंकीय टेलीफोन नंबर बनाए जा सकते हैं यदि प्रत्येक नंबर 67 से प्रारंभ होता है, कोई अंक एक बार से अधिक नहीं आता। तो इसे हम लिखेंगे कि दिए गए अंक हैं शून्य, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छह, सात, आठ, नौ, इस तरीके से कुल अंक दस है। अब प्रथम दो स्थान जो है वह निश्चित है, जैसा कि कहा गया कि सड़सठ, सिक्स और सेवन, ये पहले दो संख्याएँ पहले दो स्थान छह और सात से फिक्स कर दी गई है। इसके बाद में हमारे पास तीन खाली स्थान है, तो तीसरे स्थान को भरने के तरीके की जो संख्या होगी वह आठ होगी, क्योंकि कुल संख्या हमारे पास दस है और उसमें से दो को लिया जा चुका है। तो इस प्रकार आठ खाली स्थान, इस प्रकार तीसरे स्थान को भरने के तरीके की संख्या जो होगी वह आठ होगी। अब चौथे स्थान को भरने की तरीके की संख्या आठ में हम एक कम कर देंगे, क्योंकि एक स्थान उस आठ तरीकों में से एक से भरा जा चुका है। तो चौथे स्थान को भरने की तरीकों की संख्या सात होगी। इसी प्रकार पाँचवें स्थान को भरने के तरीकों की जो संख्या होगी वह छह होगी। गणना के नियम के हिसाब से कुल तरीकों की संख्या आठ गुणित सात गुणित छह बराबर तीन सौ छत्तीस। अगला प्रश्न, अंग्रेजी वर्णमाला के प्रथम दस अक्षरों से कितने चार अक्षर के कोड बनाए जा सकते हैं यदि किसी भी अक्षर की पुनरावृत्ति नहीं की जा सकती? तो हमारे पास चार स्थान हैं, पहला, दूसरा, तीसरा और चौथा। और कहा गया है कि अंग्रेजी वर्णमाला के प्रथम दस अक्षर, तो पहले स्थान को भरने के तरीके होंगे दस, दूसरे स्थान को भरने के तरीके होंगे नौ, तीसरे स्थान को भरने के तरीके होंगे आठ और चौथे स्थान को भरने के तरीके होंगे सात। इस प्रकार कुल तरीकों की जो संख्या होगी वह दस गुणित नौ गुणित आठ गुणित सात बराबर पाँच हजार चालीस होगी। शब्द courage C O U R A G E के अक्षरों में से एक स्वर और एक व्यंजन कितने तरीकों से चुने जा सकते हैं, यह प्रश्न है। तो पहले हमें यह लिखना होगा कि करेज जो शब्द है इसमें जो अक्षर हैं इसमें कितने स्वर और कितने व्यंजन हैं। तो शब्द C O U R A G E में चार स्वर ए ई ओ यू है तथा तीन व्यंजन है सी आर और जी। चार व्यंजनों में से कोई एक व्यंजन चुनने के तरीके चार होंगे और इसी प्रकार तीन व्यंजन में से इसी प्रकार तीन व्यंजनों में से कोई एक व्यंजन चुनने के जो तरीके होंगे वो तीन होंगे। तो इस प्रकार हम लिख सकते हैं कि एक स्वर और एक व्यंजन चुनने के तरीके बराबर चार गुणित तीन और बराबर बारह, और यह इसके लिए उत्तर है। अगला प्रश्न, तीन यात्री एक शहर में आते हैं जिसमें केवल चार होटल हैं। कितने भिन्न भिन्न प्रकारों से वे अपने लिए इन होटलों में स्थान सुरक्षित करा सकते हैं, जबकि प्रत्येक यात्री अलग-अलग होटल में ठहरना चाहता है। तो यहाँ पर ध्यान देने वाली बात यह है कि प्रत्येक यात्री जो है वो अलग-अलग होटल में ठहरना चाहता है, एक ही होटल में एक से अधिक व्यक्ति नहीं होंगे। तो इस प्रकार प्रथम यात्री के चार में से किसी एक होटल में ठहरने के जो तरीके होंगे वह चार हो जाएँगे। अब जब वो प्रथम व्यक्ति चार में से किसी एक होटल में ठहर जाएगा तो रिक्त स्थान तीन बचेंगे, अर्थात दूसरे यात्री के लिए एक होटल में ठहरने के तरीके तीन होगा। अब जब दूसरा यात्री तीन में से किसी एक में ठहर जाएगा तो दो होटल रिक्त बचेंगे। तो इस प्रकार तीसरे यात्री के दो में से किसी एक होटल में ठहरने के तरीके बराबर दो होगा। अतः तीन यात्रियों के अलग-अलग होटलों में ठहरने के तरीके बराबर चार गुणित तीन गुणित दो बराबर चौबीस। क्रम गुणित एन का अर्थ, मीनिंग ऑफ फैक्टोरियल एन। प्रथम एन प्राकृत संख्याओं का सतत गुणनफल क्रम गुणित या फैक्टोरियल एन कहलाता है। इसे फैक्टोरियल एन या इस चिन्ह से प्रदर्शित करते हैं। इस प्रकार फैक्टोरियल एन बराबर एक गुना दो गुना तीन ये अप टू एन है, या फिर factorial n equal to n into n minus one into n minus two into n minus three up to three two and one.
तो परिभाषा के अनुसार हम लिख सकते हैं कि factorial n equal to n into n minus one का फैक्टोरियल इक्वल टू, ये फैक्टोरियल n minus one था, इसे हम और आगे सरल करेंगे तो हम लिख सकते हैं equal to n into n minus one and n minus two का फैक्टोरियल। इसी तरीके से आगे भी इस क्रम में लिखा जा सकता है। तो फैक्टोरियल वन इक्वल टू वन होगा, factorial two equal to two into one equal to two, factorial three equal to three into two into one equal to six, factorial four बराबर four into three into two into one equal to twenty four. इस तरीके से हम दिए गए संख्या का फैक्टोरियल या क्रम गुणित निकाल सकते हैं। ध्यान देने वाली बात यह है कि ऋणात्मक संख्याओं के क्रम गुणित या फैक्टोरियल का मान अनंत होता है।
तो अगला प्रश्न है परिकलन कीजिए। तो ये कि सेवन का फैक्टोरियल माइनस फाइव का फैक्टोरियल। तो जैसा कि थोड़ी देर पहले हमने ये देखा था कि फैक्टोरियल को इस तरीके से भी लिखते हैं या फिर इस तरीके से भी लिखते हैं। तो क्रम फैक्टोरियल या क्रम गुणित, तो सेवन फैक्टोरियल का मतलब है seven into six into five into four into three into two into one. तो किसी भी संख्या का जो क्रम गुणित है उसमें एक एक घटाते जाइए, एक आते तक जितनी भी संख्याएं मिल रही है उन सबका गुणनफल। इसी तरीके से फाइव का फैक्टोरियल होगा five into four into three into two into one, और इसको जब आप सॉल्व करेंगे तो मिल जाएगा फाइव थाउजेंड फोर्टी। इस पदों को हल करेंगे तो, और फाइव का फैक्टोरियल जो होता है ये वन ट्वेंटी होता है। तो इसको और आगे आप सरल करेंगे तो मिल जाएगा फोर थाउजेंड नाइन हंड्रेड ट्वेंटी। इसी प्रकार इसमें दूसरा प्रश्न देखते हैं कि टेन का फैक्टोरियल है अपॉन एट का फैक्टोरियल और ये टू का फैक्टोरियल। तो जो बड़ी संख्या है टेन, तो इसको हम टेन इंटू नाइन का फैक्टोरियल लिख सकते हैं और फैक्टोरियल नाइन को नाइन इंटू एट का फैक्टोरियल लिख सकते हैं। इसी प्रकार ये एट फैक्टोरियल, ताकि ये एट फैक्टोरियल और ये एट फैक्टोरियल ये दोनों कैंसिल हो जाए, और फिर फैक्टोरियल टू का मतलब है टू इंटू वन, तो ये फैक्टोरियल एट और फैक्टोरियल एट दोनों कैंसिल हो जाएगा। और जब आप दस को दो से भाग देंगे तो आएगा पाँच, तो पाँच और नौ का जब गुणा करेंगे तो आपको मिल जाएगा पैंतालीस। तो इसी तरीके से हम तो इसी तरह से हम फैक्टोरियल से संबंधित प्रश्नों को हल कर सकते हैं। तो इसमें अगला प्रश्न दिया गया है कि मान ज्ञात कीजिए Factorial n upon factorial factorial r और फैक्टोरियल एन माइनस are का, जहाँ पर n इक्वल टू फाइव और r इक्वल टू टू है। इसका मतलब ये कि n के स्थान पर आपको पाँच रखना है और r के स्थान पर दो रखना है और इसको आपको सरल करना है। तो जब n इक्वल टू फाइव रखेंगे या पाँच रखेंगे तो मिल जाएगा पाँच का फैक्टोरियल और r के जगह पर दो रखेंगे और ये पाँच ऋण दो। सरल करने पर आएगा पाँच का फैक्टोरियल और ये दो का फैक्टोरियल और ये तीन का फैक्टोरियल। तो पाँच जो है इसको हम पाँच गुणित चार गुणित तीन का फैक्टोरियल लिख सकते हैं। अब ये तीन का फैक्टोरियल और ये तीन का फैक्टोरियल ये दोनों कैंसिल हो जाएगा। तो दो को, दो का फैक्टोरियल इसको दो गुना एक लिख सकते हैं और ये फैक्टोरियल तीन, ये दोनों कैंसिल हो गए, दो दूनी चार, तो इस तरीके से पाँच गुणित दो और ये आ गया आपको दस। और यही इस प्रश्न के लिए उत्तर है जो हमें ज्ञात करना था। इसमें अगला प्रश्न है कि यदि one upon six factorial plus one upon seven factorial equal to x upon eight factorial है तो x का मान ज्ञात कीजिए। तो चलिए इसे हल करते हैं। One upon six factorial plus one upon seven factorial equal to x upon eight factorial. तो यहाँ पर ये जो सेवन फैक्टोरियल है इसे आप लिख सकते हैं वन अपॉन सेवन और ये इंटू सिक्स का फैक्टोरियल इक्वल टू एक्स, और ये एट है इसको आप लिख सकते हैं एट का फैक्टोरियल को eight into seven into six का फैक्टोरियल। अब दोनों पक्षों पर ये यहाँ पर ये सिक्स का फैक्टोरियल है, तो दोनों पक्षों पर वन बाई सिक्स का फैक्टोरियल ये कॉमन आ सकता है। तो ये one plus one upon seven equal to x upon, इसको जब आप मल्टीप्लाई करेंगे तो मिल जाएगा फिफ्टी सिक्स और ये वन अपॉन सिक्स का फैक्टोरियल। तो one by six factorial, one by six का फैक्टोरियल, ये दोनों कैंसिल हो जाएंगे और इसको जब आप सरल करेंगे तो मिल जाएगा लघुत्तम समय पर सात मिलेगा और ये अंश में मिल जाएगा आठ बराबर एक्स बटे छप्पन, या फिर x बराबर आठ गुणित छप्पन बटे सात, सात आठ छप्पन, तो ये मिल जाएगा आठ गुणित आठ और आपको मिल गया x बराबर चौंसठ। और यही इस प्रश्न का उत्तर है जो हमें ज्ञात करना था।
क्रमचयों की संख्या, द नंबर ऑफ PERMUTATIONS.
दी हुई n असमान वस्तुओं में से एक बार में कोई r वस्तुओं को लेकर बने क्रमचयों की संख्या ज्ञात करना। N असमान वस्तुओं में से एक बार में कोई r वस्तुओं को लेने पर बने क्रमचयों की संख्या वही होगी जो r रिक्त स्थानों को n वस्तुओं से भरने की होगी। पहला स्थान n वस्तुओं में से किसी भी एक से भरा जा सकता है, अर्थात इस स्थान को भरने की n विधियाँ हैं। पहले स्थान को एक वस्तु से भर देने के बाद n minus one वस्तुएँ बचेंगी। अब दूसरा स्थान इन n minus one वस्तुओं में से किसी भी एक से भरा जा सकता है। इस प्रकार पहले स्थान को भरने की विधि के संगत दूसरे स्थान को भरने की n minus one विधियाँ हैं। अतः पहले दो स्थानों को भरने की n into N minus one विधियाँ हुई। जब पहले दो स्थान n into N minus one विधियों में से किसी एक से भरे जा चुके हैं तो तीसरे स्थान को केवल n minus two वस्तुएँ शेष रहती है। तब तीसरा स्थान इन n minus two वस्तुओं में से किसी एक से भरा जा सकता है। अतएव पहले दो स्थानों को भरने की n into N minus one विधियों में से प्रत्येक विधि के संगत तीसरे स्थान को भरने की n minus two विधियाँ हैं। अतः पहले तीन स्थान कुल n into N minus one into N minus two विधियों से भरे जा सकते हैं। अतः r स्थानों को भरने की विधियों की संख्या n into N minus one into N minus two up to r गुणनखंडों तक है, अर्थात n into N minus one into N minus two up to n minus r plus one है। इसे संकेत एन पी आर अथवा पी एन आर से प्रदर्शित किया जाता है। यहाँ पी क्रमचय व्यक्त करता है। इस प्रकार पी एन आर या फिर N P R equal to n into N minus one into N minus two up to n minus r plus one. इसमें विशेष बात यह है कि एन पी आर में एन तथा आर दोनों धन पूर्णांक संख्याएँ हैं तथा r is less than or equal to n है। अब इस सूत्र का उपयोग करके हम कुछ उपप्रमेय बना सकते हैं।
जिसमें कथन कुछ इस प्रकार होगा। दी हुई वस्तुओं में से सभी को एक साथ लेकर बने क्रमचयों की संख्या एन पी एन है। तो परिभाषा से हम यह लिख सकते हैं कि N P N equal to N into N minus one into N minus two into N minus three, ये अप टू जाएगा N minus N plus one.
जब आगे सॉल्व करेंगे तो ये n और n cancel हो जाएगा, यहाँ पर आएगा वन, फिर टू, फिर थ्री। तो इस तरीके से इसको सरल करने पर आपको मिलेगा n P n equal to n into n minus one into n minus two into n minus three और ये three into two into one और यही फैक्टोरियल एन है। तो हम लिख रहे हैं कि n P n equal to factorial n, ये पहला उपप्रमेय। अब इसमें हम दूसरा उपप्रमेय देखते हैं। तो एन पी आर इसको इस तरीके से भी लिख सकते हैं और इस तरीके से भी लिख सकते हैं। ये होता है factorial n upon n minus r का फैक्टोरियल। तो चलिए इसको सिद्ध करते हैं। एन पी आर ये होता है n into n minus one into n minus two और ये अप टू होगा n minus r plus one. तो इसको आगे सरल करके हम इस तरीके से लिख सकते हैं n minus r minus one और ये अप टू आएगा three into two into one. एक निश्चित संख्या का गुणा और भाग दोनों करके बैलेंस बनाया जा सकता है। तो हर में हम लिखेंगे n माइनस are और n minus r minus one और ये आएगा up to three into two into one. थोड़ी देर पहले हमने इस प्रकार हल किया था और ये होता है फैक्टोरियल n और हर में अगर देखा जाए तो ये n माइनस are से शुरू हो रहा है और अप टू वन जा रहा है, तो ये फैक्टोरियल है n माइनस are का और यही होता है एन पी आर। तो N P R equal to factorial n upon n minus r का फैक्टोरियल। तो इसमें जो तीसरा उपप्रमेय है ये है कि ज़ीरो का जो फैक्टोरियल होता है ये वन होता है, ये हम सिद्ध करेंगे। तो थोड़ी देर पहले हम लोगों ने ये सूत्र देखा कि N P R equal to factorial n upon n minus r का फैक्टोरियल होता है। इसके दोनों पक्षों पर यदि आप r इक्वल टू एन रख दें तो ये जो सूत्र है ये N P n equal to factorial n और ये हो जाएगा n माइनस एन का फैक्टोरियल। सॉल्व करने पर आपको मिलेगा n फैक्टोरियल और ये ज़ीरो का फैक्टोरियल। और एन पी एन थोड़ी देर पहले हम लोगों ने देखा था कि ये एन फैक्टोरियल के बराबर होता है, तो यहाँ पर आपको मिल रहा है कि n factorial equal to n factorial upon zero का फैक्टोरियल। अब ये जो ज़ीरो का फैक्टोरियल इसको हम पक्षांतर कर देते हैं तो आपको मिल जाएगा ज़ीरो का factorial equal to factorial n upon factorial n. ये दोनों कैंसिल हो जाएगा और आपको मिल रहा है ज़ीरो का फैक्टोरियल इक्वल टू वन और यही हमें सिद्ध करना था।
इसमें चौथा उपप्रमेय है कि वन अपॉन माइनस आर का जो फैक्टोरियल है ये ज़ीरो होगा, ये हम देखेंगे। तो हम लोगों ने जो सूत्र देखा है कि N P R equal to factorial N upon factorial of N minus R के दोनों पक्षों पर एन इक्वल टू ज़ीरो रख देंगे। तो एन इक्वल टू जब आप ज़ीरो रखेंगे तो आपको मिल जाएगा zero P R equal to zero का factorial upon zero minus R का फैक्टोरियल। तो आगे इसे हम लिख सकते हैं ज़ीरो पी आर, इसका मतलब है कि zero, zero minus one, zero minus two, ये जाएगा up to zero minus R plus one के तक। ज़ीरो का फैक्टोरियल हम लोगों ने देखा है कि ये वन होता है और ये माइनस आर का फैक्टोरियल है। तो तो ज़ीरो से किसी भी संख्या का आप जब गुणा करेंगे तो आपको मिल जाएगा ज़ीरो। तो zero equal to one upon minus R का फैक्टोरियल मिल रहा है। तो या फिर इसको आप लिख सकते हैं वन अपॉन माइनस आर का फैक्टोरियल इक्वल टू ज़ीरो, और यही हमें सिद्ध करना था।